आज देश की बागडोर एक ऐसे इंसान के हाथ में है जो अपनी पत्नी की जिम्मेवारी न उठाया हो वो देश की जिम्मेवारी उठाएगा बताईए आज आज देश की बागडोर एक ऐसे हाथ में है जो कहता है कि पिएफाई के नाम में भी इंडिया है मतलब कुट्टा को भी चार पैर होता है गधा को भी चार पैर होता है इसलिए सारे गधे कुट्टे है अगर ये रीजिनिंग मैं लगाऊं जो रीजिनिंग इस देश के पढ़ान मंत्री ने लगाया है तो मैं ये कह सकता हूँ न कि प्रधान मंत्री जी को भी दो आँख है और गधा को भी दो आँख होता है जो नोजवान इस्क नहीं करता वो इनकलाब भी नहीं कर सकता है जो इंसान मुहबत नहीं कर सकता वो पडिवर्तन भी नहीं कर सकता है हम इस्क करेंगे नफरत को हराएंगे संबिधान की आवाज को बुलन करके इनकलाब ले करके आएंगे कि जिस देश की 55 प्रतिसत आवादी नौजवान हो जिस देश में दुनिया का हर पांचवा युवक भारतिय हो जिस देश में 45 साल में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी हो और जिस देश में जिस दिन कारगिल विजय दिवस मनाया जा रहा था उससे ठीक कुछ दिन पहले कारगिल में लड़ने वाले सहीदों के पडिवार के साथ कैसी नगनता की गई है ये बीडियो आप लोगों ने देखा है आज देश की बागडोर पंटी जवाहलाल नहरू के हाथ में नहीं है कि जिन्होंने किताब लिखी थी डिसकवरी ओफ इंडिया आज देश की बागडोर डक्टर बाबा साब भीमराव अंबेदकर के हाथ में नहीं है जो बिदेश पढ़ करके आए थे और इस देश की ड्राफ्टिंग कमीटी में कॉंस्टिचूशन को लिखने का काम किया बनाने का काम किया आज देश की बागडोर 23 साल की उम्र में हस्ते हस्ते फासी के फंदे पे जूल जाने वाले सहीद आजम भगत सिंग के हाथ में नहीं है आज देश की बागडोर एक ऐसे इंसान के हाथ में है जो अपनी पत्नी की जिम्मेवारी न उठाया हो वो देश की जिम्मेवारी उठाएगा बताईए आज आज देश की बागडोर एक ऐसे हाथ में है जो कहता है कि पिएफाई के नाम में भी इंडिया है मतलब कुट्टा को भी चार पैर होता है गधा को भी चार पैर होता है इसलिए सारे गधे कुट्टे है अगर ये रीजिनिंग मैं लगाऊं जो रीजिनिंग इस देश के पढ़ान मंत्री ने लगाया है तो मैं ये कह सकता हूँ न कि प्रधान मंत्री जी को भी दो आँख है और गधा को भी दो आँख होता है बोलिए मैं ये बात क्यों कह रहा हूँ मेरा कोई मकसद नहीं है कि मैं भाजपा, मोदी और RSS की चर्चा करूँ मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि कितनी गंभीर परिस्थिती में आज हम खड़े हैं कि संस्थाओं को तो छोड़ दीजिए व्यक्तियों को भी बोलने का अधिकार नहीं है इसलिए जब आज आप यूध कॉंग्रेस का जंडा अपने हाथ में उठाए हुए है जब आप कहते हैं यूध कॉंग्रेस जिंदावाद इसका क्या मतलब है इसका मतलब ये है कि जिस देश की 55 परतिसत आवादी नौजवान हो जिस देश में दुनिया का हर पाँचवा यूवक भारतिय हो जिस देश में 45 साल में सबसे ज़ादा बेरोजगारी हो और जिस देश में जिस दिन कारगिल विजय दिवस मनाया जा रहा था उससे ठीक कुछ दिन पहले कारगिल में लडने वाले सहीदों के पडिवार के साथ कैसा कैसी नगनता की गई है ये वीडियो आप लोगों ने देखा है इसलिए आप अपनी जिम्मेवारी को समझे आप इस गंभीर समय में जो आपकी भूमिका है उसको आपको समझने परेगी और मेरा मानना बिलकुल साफ है जैसे बिना विचार की कोई राजनीती नहीं होती है उसी तरह से बिना नौजवान के बिना विद्यार्थी के कोई पार्टी सत्ता में नहीं आ सकती है इस बात को याद रखियेगा अगर आप चाहते हैं कि इस देश में सत्त का साशन हो और सत्ता पे बैठे हुए लोगों का जो अहंकार है उस अहंकार को चकना चूड़ किया जाए जिस लोकतंत्र की बुनियाद पर जिस जम्हूरियत के दम पर आज उनको कुर्सी पे बिठाई गई है अगर आप उनको नीचे उतारना चाहते हैं तो इस बात को आपको समझना परेगा कि इस देश के नौजवानों और विद्यार्थियों को सबसे बरी भूमिका निभानी प जब तक इस देश का फस्ट साइम बोटर जिसके मैसीज में, जिसके स्नाप चैट पे, जिसके इंस्टाग्राम में, जिसके वाट्सेप पे जूट परोस करके, मिस इंफार्मेशन परोस करके उनको गुमराह किया गया है, जब तक उनके सामने हम सच्चाई लेकर के नहीं ज पहुचेंगे जब तक हम श्कूल श्कूल नहीं पहुचेंगे विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्वि और वो सोच को हमको एक एक कारिकरता को अपने बिभार में ले करके आना पड़ेगा अगर हम महात्मा गांधी का उदाहरन आपके सामने रखें तो किस तरह का एकजामपल हमको देखने का मलता है गांधी जी ऐसे नहीं थे कि बुनियाद भारत के कारिकरम में आये हैं करनाटक में सरकार भी है तो थोड़ा फोटो उटो खिचा करके चल देंगे ऐसे नहीं होगा ये मैं आपकी आलोचना नहीं कर रहा हूँ ये मैं अपनी आलोचना कर रहा हूँ गांधी वादी तरीका ये है कि चमपारन में जब किसान लर रहे थे तो गांधी जी सहर छोड़ करके चमपारन चले गए वहीं आस्रम बना दिया महीनों तक लरते रहे और अंग्रेजों को धूल चटा दिया ये गांधी वादी तरीका है सौ समस्याएं होगी सौ समस्याएं होगी समस्याएं होगी बतार फ्रंटल और्गनाइजेशन मैं बार बार कह रहा हूँ भारतिये राष्ट्रिये कॉंग्रेस तभी मजबूत हो सकता है जब यूद्ध कॉंग्रेस और इनस्वाई मजबूत होगा इस बात का संकल्प हमको लेना परेगा और वो मजबूती कैसे होगी वो मजबूती ऐसे होगी गांधिवादी तरीके से होगी कि हम एक समस्या को उठाएंगे लगातार आंदोलन करेंगे और जब तक सरकार और परसासन को जुका न दे अपने आंदोलन को वापस नहीं लेंगे ये तरीका हमको अपनाना परेगा और एक बात याद रखिएगा जब आप आंदोलन जीतते हैं जब आप संघर्ष को जीतते हैं तो टिकट का सवाल अपने आप सॉल्व हो जाता है या बात मैं इसलिए कह रहा हूँ किसाइद लोगों को इस देश के इतिहास को दुबारा जाकर के देखने की जरूरत है क्यों? क्योंकि हम उस पार्टी से हैं जिस पार्टी ने इस देश को आजादी दिलाई है अभी कलाकार ने आजादी की बात की हाथों की आजादी की बात की तो एक एक भारत्य राष्ट्य कॉंग्रेस के कारिकरता को गर्व सरी हबात कहनी चाहिए कि हम वो लोग हैं जो इस देश को आजादी दिलाएं हैं और आजाद देश में आजादी को बचाएंगे भी इस बात को हमको याद रखना है और अगर हमने इसका संकल्प लिया है तो मैं एक उदाहरन आप लोगों को देना चाहता हूँ खास करके जो हमारी महलाएं यहां पे बैची हुई है जब कॉंग्रेस पार्टी हार गई थी स्रीमती गांधी के नित्रित्व में तो उस वक्त लोगों ने कहा था कि कॉंग्रेस समाप्थ हो गया है उसके बाद स्रीमती गांधी बिहार गई थी जहां से मैं आता हूँ वहाँ पे एक नरसंगार हुआ था और स्रीमती गांधी हाथी पे बैच करके गई थी सोसितों से मिलने के लिए उन नरसंगार के जो पीडित थे उन पडिवारों से मिलने के लिए और उनके साथ हाथी पे बैची हुई एक महिला थी जिस महिला का नाम परतिवा देवी सिंग पाटील है जो इस देश की पहली महिला राश्च्वती बनी थी इसलिए हम कहते हैं गीता में भी लिखा हुआ है कि कर्म करो फलकी चिंता मत करो आज आप यूद कॉंग्रेस के कार करता है NSY के कार करता है आपको कर्म करने की जरूरत है और हमारा कर्म क्या है हमारा कर्म है अपने विचार पर चलना और हमारा विचार क्या है हमारा विचार है इस देश का संबिधान संबिधान की प्रस्तावना और प्रस्तावना कहता है हम भारत के लोग भारत को प्रभुत संपन समाजवादी, धर्म निर्पेच और लोगतांत्रिगन राज्य बना करके रखना चाहते हैं इसलिए जब ये विचारधारा हमारे पास है इस देश को आजादी दिलाने का इतिहास हमारे पास है और आज के वक्त में हमको गर्व से यह बात कहना चाहिए कि हम मलिकार जुन खरगे के सिपाही हैं हमको गर्व से यह बात कहना चाहिए कि हम राहुल गांधी के सिपाही हैं क्योंकि राहुल गांधी ने कहा है डरो मत और उनको डरने की जरूरत नहीं है जो किसी के खिलाफ गलत नहीं किये हैं उनको डरने की जरूरत नहीं है जो जूट बोलते हैं जो जूट बोलते हैं वो डरें जो सत पर चलते हैं उनको डरने क की जरूरत नहीं है एक निडर सिपाही की तरह जिस तरह से मान्य राहुल गांधी जी विपक्ष की मुखड आवाज बने हैं उस आवाज को हमको घर-घर पहुचाना होगा और इस देश की जो बुनियाद है भारत की जो बुनियाद है वो इस देश की संबिधान की को हमको घर-घर ले करके जाना पड़ेगा कई बार कारिकरता करके हमसे सवाल पूछते हैं कि हमको वैचारी कारिकरता नहीं मिल रहा है साहब गांधी वादी एक तरीका है कि सत्त को किसी गवाही की जरूरत नहीं होती है और गांधी वादी तरीका यह होता है कि आपको बोल महेंगा सट पहन करके मोटा मोटा सोना का सिकड़ी पहन करके पांच करोर का गाड़ी ले करके आपके पास आऊं और मंच पे खड़ा हो करके गड़ी भी भासन दूँ आप हम पे भरोसा किजिएगा एक्षन ही कम्मुनिकेशन होता है हमको अपने एक्षन को अपना कम्मुनिकेशन बनाना परेगा और हमारा कम्मुनिकेशन बिल्कुल साफ है हमारा कम्मुनिकेशन बिल्कुल साफ है कि यह देश सबका था सबका है और सबका रहेगा यह हमारा संकल्प है हमारा संकल्प है कि इ चाहे उसकी जाती कुछ भी हो, इस देश में पैदा होने वाला कोई भी इंसान, चाहे उसका लिंग कुछ भी हो, इस देश में पैदा होने वाला कोई भी मनुस, चाहे उसका धर्म कुछ भी हो, वो इस देश का नागरिक है, और नागरिक होने का मतलब होता है, कि राजा का ब भारत की बुनियाद है और इसी लोग तंद्र को बचाने का काम यूथ कॉंग्रेस के एक-एक कारिकरताओं को करना परेगा हम जो जंडा अपने कंधे पे लिए हैं जंडा सिर्फ MPML बनने के लिए नहीं है जंडा इस देश की आजादी को बचाने के लिए इस बात को याद र जो इनसान को आपस में बाटते हैं एक वो लोग हैं जो उच नीच करते हैं एक वो लोग हैं जो इनसान को लड़ा करके इस देश की सक्ती को कमजोर करते हैं एक हम वो लोग हैं जो नफरत के खिलाफ हमको महबत की आवाज को बुलंद करना परेगा और आखरी बात बोल करक खतम करूँगा जब साहब गा रहे थे तो इनकलाब की बात कर रहे थे लेकिन हमारे कुछ कारी करता उसको महबत की तरह ले रहे थे तो आखरी बात बोल करके खतम करूँगा कि जो नौजवान इस्क नहीं करता वो इनकलाब भी नहीं कर सकता है जो इनसान महबत नहीं कर सकता वो पड़िवर्तन भी नहीं कर सकता है हम इस करेंगे नफुरत को हराएंगे संबिधान की आवाज को बुलन करके इनकलाब लेकर के आएंगे और हम उस रास्ते पर चलेंगे जिस रास्ते पर महात्मा गांधी ने चला और एक्ता का संदेश दिया हम उस रास्ते पर चलेंगे जिस पर पंडी जवाहलान नहरू ने चला और साहस का पडिचे दिया हम उस रास्ते पर चलेंगे जिस पर ड़क्टर बाबा साब भी मुरा अंबेट कर चले और समानता का बात किया हम भगत सिंग के वासि हैं हम भगत सिंग के वासिंदे हैं, हम भगत सिंग के वारिस हैं, हमको भगत सिंग के सपनों का देश बनाना है, गांधी के रास्ते पे चलना है, और अमबेट करके विचारों को आगे ले करके जाना है, इसी आसा और विश्वास के साथ, कि भारत की बुनियाद इंडिया में है, और इंडिया की जो सक्ती है उसको हमको जोड़ना है एक आखरी नारा बोल करके अपनी बात को खतम करूंगा मैं बिद्यार्थियों के कारिकरम में कहता हूँ जुडेगा बिद्यार्थी जुडेगा बिद्यार्थी जुडेगा बिद्यार्थी उसी तरह से जुडेगा नौजवान जुडेगा नौजवान जुडेगा नौजवान जीतेगा इंडिया इसी आसा और विस्वाज के साथ एक बार फिर से यूथ कॉंग्रेस की पूरी टीम को इने सुवाई की तरफ से पतादी देते हुए अपनी बात को खत्म करूंगा शुक्रिया, इनकलाब जिंदावाद, जै हिन, जै भारत, जै कॉंग्रेस